कैसे हो आप सब लोग and welcome back to your own channel. So दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक पर्टिकुलर एक स्टॉक के ऊपर वीडियो लेकर आया हूं जिसका नाम है IndiGo. So guys, IndiGo airlines है, एयरलाइंस कंपनी की ये सेक्टर की एक कंपनी है INDIGO. तो गाइस, इस शेयर के बारे में आज हम बात करने वाले हैं और ये क्या एक स्विंग ट्रेड बनता है। स्विंग ट्रेड, जैसा कि आप लोगों को पता है कि स्विंग ट्रेड होता है कि अगर आप एक दिन से ज़्यादा होल्ड करते हो या एक हफ्ते के लिए या एक महीने के लिए या मैक्स टू मैक्स तीन महीने के लिए, सो गाइस उस पर्टिकुलर चीज़ को हम लोग स्विंग ट्रेड कहते हैं। सो गाइस, ये अगर हमारे लिए एक स्विंग ट्रेड है और अगर ये अभी नौ सौ रुपये के आसपास चल रहा है, सो क्या इसमें पॉसिबिलिटी है ऊपर जाने की और क्या ये हमें कुछ पैसा कमा के दे सकता है? अराउंड पाँच छः परसेंट भी अगर ये हमें देता है तो गाइस वो हमारे लिए बहुत बेटर ऑप्शन है। सो गाइस, पूरी आपको टेक्निकल एनालिसिस की स्टडी करवाई जाएगी इस पर। चार्ट्स पे जाके हम देखेंगे कि यहाँ पर बाय बनता है या नहीं बनता हुआ है। चार्ट्स पे आप लोगों को नई नई चीज़ें भी पता चलेंगी तो वो भी आप लोगों के लिए नॉलेजेबल होगी। तो पूरी वीडियो को देखिएगा, स्किप मत करिएगा, चार्ट्स को समझिएगा गाइस, क्योंकि वहां पर ही आपको बेसिक नॉलेज भी प्रोवाइड होगी और साइड बाय साइड आप लोगों को इसके बारे में भी पता चलेगा और शायद आप लोग स्विंग ट्रेड भी ले पाएंगे। सो गाइस, बढ़ते हैं चार्ट्स की तरफ बिना अपना टाइम वेस्ट करें। सो गाइस, हम लोग जो चार्ट्स की स्टडी करने वाले हैं वो हम स्टडी करने वाले हैं थ्रू मंथली, वीकली और डेली बेसिस पे। हम ऐसे मंथली बेसिस की स्टडी करेंगे, फिर डेली बेसिस की स्टडी करेंगे एंड then फिर हम वीकली बेसिस की स्टडी करेंगे। सो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मैंने गाइस मंथली चार्ट ओपन करा हुआ है। अब मंथली चार्ट पे गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने एक रेक्टेंगुलर का बॉक्स बना रखा है जो कि एक सपोर्ट का काम कर रहा है। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ गाइस, एक सेकेंड। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो बॉक्स है, ये बॉक्स हमें शो कर रहा है कि यहाँ पर हमें सपोर्ट देखने को मिला है। यहाँ देखिए, फर्स्ट टाइम इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया, उसके बाद इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया और दोबारा बाउंस कर गया। थर्ड टाइम इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया एंड फोर्थ टाइम भी इसने यहाँ पर सपोर्ट लिया और फिर बाउंस कर गया। सो हम बेसिकली देख रहे हैं कि ये जो रेंज बनी हुई है, इतनी सी रेंज, इस रेंज में जब भी ये INDIGO Share आता है तो वहां पर हम देखते हैं कि दोबारा एक बाइंग जनरेट हो जाती है और वहां से ये पर्टिकुलर स्टॉक ऊपर जाना शुरू कर देता है। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ से जब इसने दोबारा मूवमेंट करी है तो हम जब ये बात देख रहे हैं, आप यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ से स्टॉक ने ऊपर की तरफ जर्नी करी, स्टॉक नीचे आया, यहाँ पर अपना बेस बनाया, स्टॉक दोबारा ऊपर गया और दोबारा नीचे आया, यहाँ पर अपना बेस बनाया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर स्टॉक दोबारा यहाँ से ऊपर जाता है, ये देख सकते हैं, और दोबारा नीचे आता है और यहाँ पर अपना बेस बना रहा है। ये इंडिकेट क्या कर रहा है कि जो बेस है, जो नीचे सपोर्ट है, वो सपोर्ट नीचे के ब्रेक नहीं हो रहे, जो प्रीवियस सपोर्ट है। और जो हाई है, आप देख रहे हो कि यहाँ से हाई ये वाला बड़ा है, ये वाला हाई प्रीवियस वाले हाई से बड़ा है, ये वाला हाई प्रीवियस वाले हाई से बड़ा है। तो यानी कि हम इंडिकेट कर रहे हैं कि यहाँ से अगर अब बाइंग आती है तो ये इस प्रोबेबली इसको इसके ऊपर भी लेकर जा सकता है कि ये यहाँ से भी ऊपर चले जाए और दोबारा नीचे आ जाए। तो यानी कि ये दोबारा अपना प्रीवियस वाले हाई को भी ब्रेक कर सकता है। ये पॉसिबिलिटी INDIGO बना सकता है, क्योंकि मंथली चार्ट में अभी भी बहुत ज़्यादा बुलिश है। ये जो ये गिरावट आई है ये इंडिकेट नहीं कर रही है, बट ये इंडिकेट कर रहा है कि ये जो हायर हाइज बन रहे हैं, जो हायर हाइज बन रहे हैं गाइस, ये इंडिकेट कर रहा है कि अभी भी इसको बाय कर सकते हैं और ये अभी भी बुलिश है, इसमें कोई बियरिश साइन शो नहीं करा है अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए या स्विंग ट्रेडिंग के लिए बाय करना चाहते हैं। अब गाइस ये जो लेवल निकल के आ रहा है, ये जो लेवल है, अगर इस हम लेवल की बात करते हैं तो ये गाइस अराउंड लेवल आ रहा है एट हंड्रेड से लेके ये जो हायर है और ये वाला जो लेवल है ये अराउंड सेवन सिक्सटी का लेवल है। तो गाइस इस रेंज में हम देखते थे कि बाइंग आ जाती थी और अभी इसकी क्लोजिंग क्या है, इसका जो अभी सीएमपी चल रहा है जो कि करंट मार्केट प्राइस है वो नाइन सेवेंटी फोर चल रहा है। ठीक है गाइस, अब गाइस दो दिन पहले मेरे पास मेरे यूट्यूब चैनल पे जो मैं वीडियोस अपलोड करता हूँ वहाँ पर कमेंट सेक्शन पे आया था और एक बंदे ने पूछा था कि एयरलाइन सेक्टर अब कैसा है, क्योंकि आप लोगों ने आप लोगों को पता होगा कि लॉकडाउन के बाद से शायद वन थर्ड एयरलाइंस ओपन हो चुकी है और वो फ्लाइट्स बुक करना स्टार्ट कर दी हैं एयरलाइंस में, सो इनके लिए पॉजिटिव है। सो गाइस कमेंट सेक्शन में उन्होंने पूछा था, मैंने बोला था INDIGO बेस्ट है और INDIGO तब जब ट्रेड कर रहा था वो अराउंड एट एट्टी के अराउंड ट्रेड कर रहा था और हमने दो दिन के अंदर ही वहां पर सौ पॉइंट तक की रैली एक्सपेक्ट कर ली है। सो गाइस हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक बुलिश रिवर्सल सिग्नल आ रहा है जो जनरेट कर रहा है और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से एक दोबारा बाइंग आ सकती है। सो गाइस हमें बेस्ट बाय लेवल जो बनता था वो बनता था 900 के अराउंड, जो 900 प्लस या 900 के आसपास बाय बनता था और हमने देखा था कि वो कल बाय बनता था। तो आज हम वेट कर रहे थे कि अगर मार्केट पे या INDIGO पे थोड़ा सा भी डाउनफॉल आता है और वो पर्टिकुलर 940 930 के आसपास भी लेकर आ जाता है स्टॉक को, तो भी हम यहाँ पर अपनी बाय पोजीशन बना लेंगे। बट कोई बात नहीं गाइस, ज़्यादा अभी इसमें यहाँ पर देरी नहीं हुई है, अभी भी आप लोग अपने चांसेस नहीं मिस कर पाए हैं। बट यहाँ पर कुछ आपको एक तरीके से अपसाइड नहीं देखने को मिलेगी, यहाँ पर बीच में बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस भी आपको फेस करने पड़ेंगे, यहाँ पर बहुत ज़्यादा हर्डल आएगी, यहाँ पर आपको हर्डल आ सकती है क्योंकि यहाँ से दोबारा नीचे आ सकता है, फिर इसको जब ब्रेक करेगा तो यहाँ पर हर्डल आ जाएगी, तो यहाँ से फिर दोबारा नीचे आ सकता है। तो ऐसे करते करते गाइस ये स्टॉक ऊपर जाएगा। तो हमें पूरी अपॉर्चुनिटी यहाँ तक के लिए वेट नहीं करना, अगर आप करना चाहते हैं तो आप लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर सकते हैं, बट हमें स्विंग ट्रेड लेना, हम एक्सपेक्ट करके चलेंगे कि हमें यहाँ तक भी मिल जाएगा तो भी हमारे लिए दस बारह परसेंट बहुत है। सो हम यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर एक और हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है अभी इस लेवल पे, वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप देखिएगा गाइस, ये एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस लेवल है, ये आप देख रहे हैं। अब ये वाली लाइन हमें क्या सजेस्ट कर रही है, ये वाली लाइन हमें सजेस्ट कर रही है कि जब यहाँ से ऊपर जाता है, ऊपर गया तो यहाँ हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला इस लाइन पे और ये दोबारा नीचे आ गया। फिर जब इसने इसको ब्रेक करा इस रेजिस्टेंस लेवल को, तो वही लेवल इसके लिए सपोर्ट बन गया। यहाँ पे ये देख रहे हैं, रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अगर ये जो बेसिक होता है, अगर ये बेसिक आप लोग समझ गए सो गाइज आप लोग टेक्निकल चार्ट्स को देखना समझ जाएंगे। और ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस, Demand और सप्लाई ही हमारे टेक्निकल चार्ट्स का 40% कवर करता है। हाँ गाइज, ये ही 40% कवर करता है। और अगर ये आ जाए तो आप लोगों को पैटर्न्स आइडेंटिफाई करने में मुश्किल से पाँच मिनट लगेंगे और समझने में कि वो पैटर्न्स होते क्या हैं।
ठीक है गाइस, तो ये सारी चीजें हैं जो आप लोगों को बेसिक से बताई जा रही है। अब गाइस यहाँ पर दोबारा हमें सपोर्ट देखने को मिला, जब उसने नीचे ब्रेक करा और दोबारा ऊपर गया तो यहाँ पर आप देख सकते थे यहाँ पर भी इसने सपोर्ट लिया। अब दोबारा नीचे आ चुका है। नीचे आने के बाद इसने क्या करा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ से जब ये ऊपर गया तो एग्जैक्ट इसने जो हाई बनाया अपना यहीं पर ही बनाया, जो कि लेवल आ रहा है 1086 का लेवल, यानी कि 1080 से लेके 1090 पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। ठीक है गाइस, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। अब ये ट्रेड कहाँ पर कर रहा है, ट्रेड कर रहा है 974 पे। अब गाइस अगर हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यहाँ से सौ रुपए की मूवमेंट देगा तो सौ रुपए की मूवमेंट में हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ से कम से कम दस परसेंट की मूवमेंट दे सकता है। सो हमारे लिए यहाँ से भी, हमारे लिए 974 से भी 10 परसेंट की मूवमेंट भी बहुत अच्छी है, जो कि सौ रुपए का लेवल होगा। सो गाइस अब आप लोगों को करना क्या है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले जो सेफ ट्रेडर्स हैं, जो अगर बाय भी करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म के लिए या फिर एवरेजिंग करना चाहते हैं, तो मैं उन लोगों को सलाह दूंगा कि 870 से लेके ये जो लेवल आपको मिल रहा है 975 का, इस लेवल पे गाइस आप लोग अपनी एवरेजिंग स्टार्ट कर दीजिए। चार्ट यहाँ पर अपनी एवरेजिंग को स्टार्ट कर दीजिए। ये जो लेवल देख रहे हैं ये लेवल पे आप अपनी एवरेजिंग को स्टार्ट कर दीजिए। यहाँ पे आप अपनी एवरेजिंग को बाय करना स्टार्ट कर दीजिए, शेयर्स को छोटे छोटे जो भी आपको थोड़ी डिप मिलती है। और इसके ऊपर जैसे ही ब्रेक करेगा, जैसे ही गाइस ये 1090 के ऊपर जाएगा, वहां से हमारे पास पॉसिबिलिटी है कि ये 1200 या 1400 रुपए के लेवल तक भी जा सकता है। वो हम वीकली चार्ट और डेली चार्ट में जाके स्टडी करेंगे। सो गाइस आपको ये मंथली चार्ट था, यहाँ पर आप लोगों को पता भी चल गया होगा कि यहाँ पर जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस है वो क्या इंडिकेट कर रहा है, और यहाँ से बाउंस कर चुका है इस लेवल से, इस पे रेजिस्टेंस है तो अगर यहाँ से थोड़ा नीचे मिलता है तो हम अपनी बाय पोजीशन बनाने की अब कोशिश करेंगे और ये हमारे लिए एक बेस्ट स्विंग ट्रेड बन सकता है। अब हम बढ़ते हैं अपने दोबारा अगले सिस्टम पे, सपोर्ट पे। सो ये है गाइस वीकली चार्ट, यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए पहले से ही बना रखा है। सो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर मैंने आप लोगों के लिए पैटर्न बना रखा है, इस पैटर्न को हम कहते हैं गाइस Cypher pattern. गाइस ये Cypher pattern होता है और ये वाला जो पैटर्न बना है गाइस, ये पैटर्न बुलिश बना है। ठीक है गाइस, ये पैटर्न आप लोगों को बियरिश लग रहा होगा देखने में कि नीचे है, बट ये गाइस बुलिश है, क्योंकि ये पॉइंट होता है, ये पॉइंट रिवर्सल पॉइंट होता है और यहाँ से एक अपसाइड हमें देखने को मिलती है। ठीक है गाइस, अब यहाँ पर ये हमें और क्या चीज़ें सजेस्ट कर रहे हैं वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। यहाँ पे सबसे पहले मैं ये आप लोगों के लिए हटा देता हूँ कि आप लोगों को कंफ्यूज हो रहे हो। जी गाइस, अब आप लोग देखिएगा कि ये जो पैटर्न बनाया है, ये मैंने जो बुलिश Cypher pattern बनाया है, एग्जैक्ट इसका जो रिवर्सल आया वो एग्जैक्ट यहाँ से आया, जो कि लेवल था 833 का लेवल। 833 के लेवल से ही हमें रिवर्सल देखने को मिला। आप यहाँ पर देख सकते हैं एग्जैक्ट इसी पॉइंट से हमने एक बहुत ज़्यादा बुलिश कैंडल देखने को मिली थी, जो कि 833 से इसको ग्यारह सौ रुपये के लेवल तक ले गया था एक हफ्ते के अंदर अंदर ही। गाइज हमने कम से कम 300 पॉइंट की रैली एक्सपेक्ट कर ली थी एक हफ्ते के अंदर ही, एक वीक के अंदर ही। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर रिवर्सल कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था।
अब गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं जब मैंने फिबोनाची बनाया है, गाइस ये मैंने फिबोनाची बनाया पॉइंट सी से, ये जो आप सी पॉइंट देख रहे हैं यहाँ पे, ये सी पॉइंट से मैंने डी पॉइंट पे एक फिबोनाची बनाया, ये टॉप लिया और ये बॉटम लिया, ये टॉप और बॉटम से मैंने फिबोनाची बनाया तो मुझे पता चला यहाँ पर ये मुझे क्या बता रहा है, ये मुझे बता रहा है कि ये जो लेवल है, ये देख रहे हैं, ये ये लेवल इसके बीच की ये जो रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है, ये आप देख रहे हैं इस रेंज के अंदर ही ट्रेड करे जा रहा है। और अब यहाँ पर जैसे ही इस रेंज को ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा, और ये रेंज क्या निकल के आ रही है 1083, ठीक है गाइस। अब मैंने आप लोगों को मंथली चार्ट पे एक रेजिस्टेंस की लाइन बना के बताया था कि 1080 के आसपास हमें एक रेजिस्टेंस देखने को मिला है 1086 पे। और जब मैंने ये पैटर्न बनाया और जब मैंने फिबोनाची बनाया तो फिबोनाची भी मुझे ये चीज़ बता रही है कि हमें यहाँ पर भी रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है 1083 पे। तो यानी कि आप देख सकते हैं कि monthly chart, weekly chart, daily chart किस तरीके से हमें बता रहे हैं कि एग्जैक्टली यहाँ पर 1080 के आसपास एक रेजिस्टेंस है। ट्रेड कर रहा है 974 पे। एक आप लोग रिस्क ट्रेड लेके यहाँ पर भी बाय पोजीशन अपनी बना सकते हैं, या फिर आप लोगों को मंडे को या ट्यूसडे को डिप में मिलता है तो अपनी बाय पोजीशन बनाइए फॉर अ टारगेट ऑफ 1080। यहाँ पर आप अपनी पोजीशन को एग्जिट कर सकते हैं अगर आप लोग करना चाहते हैं, क्योंकि शायद यहाँ से दोबारा रिवर्सल ले सकता है। और अगर ये इस लेवल के ऊपर वीकली क्लोजिंग कर देता है, यहाँ देखते हैं ऊपर जाने की कोशिश करता है पर वीक के अंदर नीचे बंद हो जाता है। तो यहाँ अगर यहाँ पर वीक के ऊपर एक बॉडी क्लोज कर जाती है, हम अपनी बाय पोजीशन दोबारा इनिशिएट कर देंगे for a target of first target जो इसका होगा गाइस वो होगा 1238 and second target is 1364। हाँ गाइस, इतने बड़े बड़े टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ये कपल ऑफ मंथ्स के अंदर आ सकते हैं। मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि ये मुझे 3 महीने के अंदर अंदर ये लेवल्स भी दिखाने को मिल सकते हैं। सो ये एक बुलिश Cypher pattern है जहां से रिवर्सल आ चुका है। सो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ पर भी एक गुड बाय बन सकता है। अब हम बढ़ते हैं अगले अपने फेस पे। तो ये भी गाइस एक वीकली चार्ट है, हमें देखना है कि एग्जैक्ट वो लेवल सपोर्ट है कि नहीं है, कि वहां से नीचे गिरने के चांसेस है कि नहीं है। गाइस अब आप लोगों को ये चीजें क्यों बताई जा रही है, आप लोग ये भी सोच सकते हैं कि गाइस यहाँ से भी नीचे जा सकता है। पहली बात देखिए गाइस, ये मंथली चार्ट है, ठीक है, मैं नहीं कह रहा नी, नीचे नहीं जा सकता, पॉसिबिलिटी हम स्टॉक मार्केट में ये एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते कि हमारे हिसाब से चलेगी भी कि नहीं चलेगी। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो लेवल है ये है 2016 से, तो 2016 से जब इस चीज को रिस्पेक्ट कर रहा है, 4 साल से हम देख रहे हैं कि इस सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रहा है और इसको ब्रेक नहीं करता। और यहाँ पर हम देखते हैं कि बाय पोजीशन आ जाती है क्योंकि इसके नीचे नहीं जाता। यहाँ पर आप देखते हैं कि एग्जैक्ट यहाँ से हम एक रिवर्सल देखते हैं इस लेवल से, जो कि अराउंड 833 का है।
उसके नीचे जाता है पर वहां पर एक रिवर्सल आता है। देखते हैं जो विक आ रही है यहाँ पे, ये देख रहे हैं, ये एक रिवर्सल का सिग्नल होता है कि यहाँ पर एक रिवर्सल आ रहा है। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये लेवल मुझे नहीं लगता कि वो ब्रेक करेगा, 833 का लेवल अब ये यहाँ पर ब्रेक करेगा लॉन्ग टर्म पे आने वाले टाइम पे। तो गाइज आप एक एक्सपेक्टेशन बना के रख सकते हैं और या फिर अपने एक स्टॉप लॉस एक 830 के आसपास मेंटेन करके रख सकते हैं। सो गाइस ये आपका बाइंग प्राइस होगा, यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं, डिप में बाय कर सकते हैं। पहला टारगेट आपको बता चुके हैं 1083। यहाँ पर भी ये चीज सजेस्ट कर रही है कि ये वाला लेवल टूटना थोड़ा सा मुश्किल है जो कि 833 का है। हमें सबसे पहले अपने स्टॉप लॉस को मजबूत करना और फाइंड करना है कि वो तो नहीं ब्रेक होगा ना। अगर वो ब्रेक नहीं होने वाला तो हमें पता है कि हमें इवेंचुअली तो हमारा टारगेट हिट होना ही है। ठीक है गाइस, इस तरीके से स्टॉक्स को फाइंड करते हैं। सबसे पहले आप अपना प्रॉफिट के पीछे मत भागिए, सबसे पहले अपने रिस्क को मैनेज करना सीखिए। ठीक है गाइस, सो नेक्स्ट फेज में आते हैं। तो ये भी वीकली चार्ट है, इसमें भी हमें स्टडी करनी है कि हमारा जो बेस है, जो हमारा 833 का लेवल है, वो स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है। सो गाइस ये क्या बता रही है वो मैं आपको बताता हूँ। ये हमें बता रही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो टॉप आप देख रहे हैं, एग्जैक्ट इस टॉप से हमने जो यहाँ तक गिरावट देखी थी, ये वाली जो आप गिरावट देख रहे हैं ये वाली, उसके बाद हमने देखा था एक रिट्रेसमेंट आया, ये देख रहे हैं यहाँ पर एक रिट्रेसमेंट आया, थोड़ी सी उछाल करी और दोबारा यहाँ से हम देख रहे हैं नीचे आ गया। ठीक है, तो ये जो पैटर्न बना है इस पैटर्न को हम कहते हैं guys A B equals to C D pattern. अगर मैं इसे नाम के उसमें रखूं या फिर मैं इसको वर्ड्स दूं तो ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया एंड ये डी हो गया। तो मैं इसको दोबारा और अच्छे से क्लियर से बताता हूँ। यहाँ पर आप देखिए, ये इस पॉइंट को ए कहूँगा, इस पॉइंट को मैं बी कहूँगा, इस पॉइंट को सी कहूँगा एंड इस पॉइंट को मैं डी कहूँगा। सो ये पैटर्न को हम कहते हैं guys A B equals to C D pattern. ठीक है गाइस, अब ये ए बी और सी डी इक्वल क्यों है, यानी कि ये चीज मुझे बता रही है कि ये जो ए बी लाइन है और एग्जैक्ट जो सी डी लाइन है, ये जो गिरावट आई है और ये वाली जो गिरावट आई है, जो फॉल आए जो फॉल आया है गाइस, ये एग्जैक्ट सेम फॉल होता है। और जब एग्जैक्ट सेम फॉल से यहाँ से रिवर्स करता है ये लेवल से, सो गाइस हम देखते हैं कि यहाँ से जो बाइंग आती है वो दोबारा इसको बी पॉइंट तक लेकर चली जाती है, जो कि इसका बी पॉइंट अराउंड आ रहा है तेरह सौ रुपए के लेवल तक। ठीक है गाइस, अब यहाँ पर अगर हमें कंफर्म करना है कि ये जो ए बी की जो गिरावट आई है और जो बी सी की डी सी डी की जो गिरावट आई है क्या ये सेम है, तो उसके लिए यहाँ पर मैंने ये बना रखा है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये बॉक्स, ये बॉक्स हमें क्या बता रहा है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं, ये मैंने बॉक्स की गिरावट नोट कर दी है, यानी कि टॉप से लेके बॉटम तक मैंने यहाँ पर एक बॉक्स बनाया, ये पूरी गिरावट ले ली। अब इसको अगर मैं इस लाइन से डोनेट करता हूँ, यहाँ पर आप देखिएगा एग्जैक्ट, या ये देख सकते हैं, तो एग्जैक्ट ये यहाँ पर अपना पैटर्न को कंप्लीट कर रही है अराउंड 870 860 के आसपास। सो यानी कि हमें एक्सपेक्टेशन लग रही है कि ये क्या बता रही है कि हमारे लिए बेस्ट बाय क्या है। अब गाइस वहां से ऊपर जा चुका है तो हमें वेट नहीं करना चाहिए कि हमारी बाइंग, हमारे प्रॉफिट की पॉसिबिलिटी भी निकल जाए। बट ये हमें क्या बता रही है कि 830 से लेके 870 तक बहुत बढ़िया बाय बनता है हमारे लिए INDIGO में, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए भी बाय करना चाहते हैं। बट गाइज मुझे नहीं लगता कि यहाँ से अब ये 100 रुपये भी नीचे गिरेगा। हम क्या वेट थोड़ी ना कर सकते हैं इस चीज़ के लिए। हमारा टारगेट सबसे पहला क्या है 1080, जो कि स्विंग ट्रेडिंग के लिए है, जो कि हमें 10% आराम से दे सकता है अभी। सो गाइस इसके लिए हमें क्या करना है, अगर कल ये हमें या दो दिन के अंदर हमें डिप में मिलता है अराउंड 950 940 के आसपास, तो भी हम अपनी इसमें बाय पोजीशन बना लेंगे फॉर अ स्विंग ट्रेड के लिए, और हमारा जो टारगेट होगा वो ये लेवल होगा। ठीक है गाइस, ये लेवल होगा हमारा टारगेट, जो कि 1080 का टारगेट है। ठीक है गाइस, अब हम बढ़ते हैं अपने डेली चार्ट पे और उसमें क्या बता रहे हैं हम उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। तो वो हमें बता रहा है गाइस कि यहाँ पर भी एक पैटर्न बना है। अब गाइस मंथली, वीकली, डेली हर चीज के अंदर जब पैटर्न्स बन रहे हैं तो इस पैटर्न को हम क्या कहते हैं, जो डेली चार्ट के अंदर करना है, इसे हम कहते हैं guys wolf wave pattern. Guys ये Wolfe Wave Pattern है और गाइस ये बुलिश है। और ये सारे पैटर्न जो आप लोगों को अभी तक मैंने दिखाए हैं, ये सारे पैटर्न्स मैं आप लोगों को अपनी प्रीवियस वीडियोस पे जब भी पैटर्न्स बनते थे मैं आप लोगों को सिखाता था, बताता था कि ऐसे पैटर्न्स होते हैं। तो गाइस ये पैटर्न क्या सजेस्ट कर रहा है, ये बोलता है कि ये भी एक रिवर्सल पैटर्न होता है। जब हम देखते हैं डाउन साइड आती है उसके बाद ऐसी एक रेंज बना देता है और वहां से जो रिवर्सल आती है। अब यहाँ पर एक बुलिश ये Wolfe Wave Pattern बहुत ज्यादा एक्सट्रीम पैटर्न होता है और इसे फाइंड करना बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है और ट्रेड करना तो उससे भी ज्यादा डिफिकल्ट होता है, क्योंकि ये हमें जो प्रोवाइड कराता है ये हमें प्रोवाइड कराता है फॉल्स सिग्नल। हाँ गाइस, ये फॉल्स ब्रेकआउट ब्रेकडाउन सिग्नल से हमें पता लगता है कि यहाँ पर बुलिश Wolfe Wave Pattern बना है। अब क्या है, आप देख सकते हैं डाउनफॉल बहुत ज्यादा आई है। मैं इस पर्टिकुलर इसको ग्रिड को यहाँ पर बहुत ज्यादा वो कर देता हूँ, यहाँ पर देखिएगा यहाँ, यहाँ पर बहुत ज्यादा डाउनफॉल आई, नीचे आया, उसके बाद ऊपर गया, फर्स्ट टाइम यहाँ से ऊपर गया, यहाँ पर पूरा नीचे आया, फर्स्ट टाइम ऊपर गया, फिर सेकंड टाइम ये नीचे आया, थर्ड टाइम ऊपर गया, फोर्थ टाइम नीचे आया। और ये जो ट्रेंड लाइन आप देख रहे हैं ना जो बनी हुई आ रही है ये ट्रेंड लाइन, इस ट्रेंड लाइन को इसने यहाँ पर ब्रेक कर दिया। तो इस ब्रेक कर दिया, इसको यहाँ पर क्या बोला इसने, हमने बोला फॉल्स, ये बता रहा है कि ये फॉल्स ब्रेक ब्रेक डाउन है। ठीक है गाइस, ये फॉल्स ब्रेक डाउन है क्योंकि यहां से आप देख सकते हैं कि लाइन के अंदर दोबारा ऊपर ये जा चुका है। अब ये हमें क्या बता रहा है कि फर्स्ट टाइम ये ऊपर गया, यहाँ पे ये फर्स्ट हो गया, ये देख रहे हैं, यहाँ से फर्स्ट टाइम ऊपर गया, फिर सेकंड टाइम ये नीचे आया, थर्ड टाइम ऊपर गया, फोर्थ टाइम यहाँ पर इसने फॉल्स ब्रेकडाउन दिया। अब bullish wolf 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 wave pattern क्या हमें बताता है कि फोर्थ टाइम जब कोई एक चैनल के अंदर ट्रेड करते हुए फोर्थ टाइम अगर वो पर्टिकुलर चीज ऊपर की तरफ अगर ब्रेकआउट देती है तो मतलब मैं एक्सपेक्ट करते हैं कि वहां से नीचे की तरफ रिवर्सल आएगा। बट अगर वो नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देती है फॉल्स, तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो ऊपर की तरफ आएगा और वहां से वो ब्रेकआउट कर देगा। तो यहाँ पर फॉल्स ब्रेकडाउन आया है, यानी कि ये वाला सिस्टम कंप्लीट हुआ है और उसके बाद दोबारा अंदर आ चुका है। तो अब ये चीज क्या बता रही है वो मैं आपको बताता हूँ। ये चीज बता रही है कि हमारे लिए जो बाय बनता है वो इस लेवल पे बनता है और ये जो लेवल आ रहा है वो आ रहा है नाइन हंड्रेड एंड नाइन हंड्रेड का लेवल। तो यानी कि हमें 900 के आसपास इसमें अपनी बाय पोजीशन बना लेनी चाहिए थी। हमारा जो पहला टारगेट होगा गाइस, वो पहला टारगेट ये है जो कि 1080 आप लोगों को बता चुका हूँ। और बुलिश वुल्फ वेव का जो पैटर्न का टारगेट है, जो वुल्फ वेव है गाइस, उस पैटर्न का जो टारगेट है मैं उसका आपको टारगेट बताता हूँ। अब वो क्या है वो यहाँ पर हम देख सकते हैं, क्योंकि ये देख सकते हैं ये जो बॉटम है और ये वाला जो टॉप है, इस बॉटम और टॉप को मैं मिलाते हुए एक लाइन को एक्सटेंड करूंगा। ये मेरी लाइन को एक्सटेंड कर दी है। तो अब हमें ये बता रही है कि जो इस पैटर्न का जो टारगेट होता है गाइस, वो ये लाइन को टेस्ट करना होता है, यानी कि अब यहाँ से दोबारा ऊपर जाएगा और इस लाइन को टेस्ट करेगा। तो ये अराउंड जो निकल के आ रहा है वो अराउंड आ रहा है बारह सौ रुपये का लेवल आसपास। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि यहाँ तक ये हमारे टारगेट्स हैं और हमारे लिए जो बेस्ट बाय बनता है वो गाइज अराउंड 830 से लेके 900 के बीच में बनता है। अब आपके पास अगर इतना टाइम नहीं है वहां पर तक बाय करने के लिए गाइस, तो आप लोग अभी भी बाय अपनी पोजीशन बना सकते हैं। सो गाइस आपको पूरा एनालिसिस यहाँ पर प्रोवाइड करा दिया गया है इंदो INDIGO के ऊपर। अपनी खुद की एनालिसिस भी करिए, अगर आप लोग ट्रेड लेना चाहते हैं तो ट्रेड ले सकते हैं। गाइस एक इंपॉर्टेंट बात और बताना चाहूँगा आप लोगों को, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक करिए गाइस। यहाँ पर आपको देखिए लाइक का ऑप्शन दिख रहा होगा, वीडियो के नीचे लाइक का बटन दबाइए, सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को गाइस, क्योंकि जो भी वीडियोस अपलोड होंगी सबसे पहले आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएगी। हम अपने इस यूट्यूब चैनल के अंदर डेली आप लोगों को इंट्राडे कॉल्स भी प्रोवाइड कराते हैं, जो आप लोग देख सकते हैं।
क्योंकि कल।
यहाँ पर आप लोगों को कॉल्स प्रोवाइड करा जाती है, पंद्रह पंद्रह हज़ार लोग देखते हैं और वहाँ उसका फ़ायदा उठाते हैं। तो आप ज़रूर यहाँ पर हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं और लाइक छोड़ सकते हैं अगर आप लोग को ये हमारा टेक्निकल एनालिसिस 360 डिग्री टेक्निकल एनालिसिस पसंद आया और समझ में आया। सो गाइस इसी के साथ मैं ज़्यादा देरी नहीं करूँगा, मैं इसी वीडियो को अभी वाइंड अप करता हूँ और आप लोगों से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। तो मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।